नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि सुशांत सिंह राजपूत केस में दोस्तों एक बार फिर से कई सारे लोग फंसते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, आपको बता दें, एक ड्रग्स स्मगलर दोस्तों सामने निकल कर आया है, जिसने सुशांत सिंह राजपूत केस में कुछ बड़े दावे किए हैं, जिससे रिया चक्रवर्ती के साथ साथ शौविक चक्रवर्ती और सिद्धार्थ पिठानी जैसे लोग भी एक बार फिर से फंसते हुए नजर आ रहे हैं। आप सभी को पता होगा कि सुशांत सिंह राजपूत का जो केस है दोस्तों, उसे तीन साल होने वाले हैं, लेकिन बावजूद इसके हमारे सुशांत को अभी तक पूरी तरह से इंसाफ नहीं मिला है। हाँ, इस केस में कई सारी बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं और जांच एजेंसियों ने अभी तक काफ़ी बेहतरीन काम भी किया है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें, एक बार फिर से सुशांत सिंह राजपूत केस को सुलझाने के लिए जांच एजेंसियां ताबड़तोड़ छानबीन कर रही हैं, ताबड़तोड़ कार्यवाही कर रही हैं। इसी बीच एनसीबी की टीम ने दोस्तों दावा किया जा रहा है कि कुछ ड्रग्स पेडलर को धर दबोचा है। जी हां, आपको बता दें, ये ड्रग्स पेडलर बेहद ही खतरनाक बताए जा रहे हैं। इतना ही नहीं, इनको लेकर दोस्तों ये भी दावा किया जा रहा है कि ये लोग घर घर पर ड्रग्स की डिलीवरी किया करते थे और रिया चक्रवर्ती को भी यही लोग ड्रग्स की डिलीवरी दिया करते थे। अब ऐसे में एक बात तो पूरी तरह से क्लियर है कि रिया चक्रवर्ती दोस्तों इसमें बहुत बुरी तरह से घसीटी जाएगी, क्योंकि इन्होंने सीधे सीधे रिया चक्रवर्ती का नाम ही ले लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी तक सुशांत सिंह राजपूत केस में हमारी जांच एजेंसियों ने कई सारे लोगों को गिरफ्तार भी किया है और कई सारे लोगों से पूछताछ भी की है। इतना ही नहीं, एक समय ऐसा भी था जब पूरा बॉलीवुड दोस्तों सख्ते में आ गया था और लग रहा था कि बॉलीवुड के कई लोगों की गिरफ्तारी होने वाली है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।